Hello everyone, in this video I am going to tell you how you can find the password of a Wi-Fi So as you can see, यह मेरा एक Wi-Fi है, जिसके साथ मैं connected हूँ तो मुझे अब इसका password जानना है, तो वो कैसे पता करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले आपने command prompt open करना है और उसको as an administrator run करना है तो यह आपके पास command prompt की window आगई अब सबसे पहले जो आपने command run करनी है, यहाँ पर मैंने लिखा भी हो है तो step 1 क्या है, यह command आपने चलानी है netsh wlan show profile तो यह आपको क्या बताता है, अभी देखते हैं netsh wlan show profile तो यह हमें बताएगा जितने भी मैंने wifi इस system के ओपर use किये हुए है यह सारे के सारे इसने मुझे बता दिये तो जैसे यह चार wifi है, तो अभी currently मैं किस के साथ connected हूँ, currently मैं connected हूँ, इसके साथ, अंकर सरीन के साथ मैं connected हूँ, अभी मैंने उस password जानना है, इन सभी का, क्योंकि हम password save कर देते हैं जब भी हम wifi के साथ connected होते हैं, कि next time connection करने में easy रहे, तो अभी हम उसका password पता करेंगे, तो step number two क्या है, हमने यह command चलानी है, net sh wlan export profile, मतलब यह जो हमें, इसने जो profiles दिखाई हैं, हमने इनको export कर देना है, इस folder के अंदर, folder कोई भी बना सकते हैं, मैं c drive के अंदर इसको export करूँगा, तो it's very simple command, इसको copy कर लेते हैं, net sh wlan export profile, मतलब इस प्रफाइल को export करना है, और इस folder में हमने export कर देना है, तो यहां पर हम इस command को लिखते हैं, मैं फिर से लिख देता हूँ, कि ताकि आपको इसको समयने में असानी हो, तो net sh wlan export profile, ठीक है, और folder equals to, किस folder में हमने करना है, तो हमने करना है, c drive में, और key equals to clear, और इसको करने के बाद हमने enter मानना है, तो यह हमें बता रहा है, कि यह सारी की सारी, जैसे यह देखो, यह पंकर सुरीन जो wifi connected था, यह इस वली फाइल में चला गया, उसकी सारी की सारी profile की information, similarly यह चारों files create हो चुकी है, तो चलिए अब इन files को open करते हैं, तो c drive के अंदर आप देख पाऊगे, कि जैसे यह वली file create हो गया, तो मैंने पंकर सुरीन वली file को open किया, मैंने जैसे ही इस वली file को open किया, यहां पे आप देख सकते हो, यह जो key material है, key material के अंदर जो भी value होगी, वो आपका Wi-Fi का password होगा, तो I hope यह काफी helpful रहेगा, लेकिन इसके साथ सिर्फ आप उनी Wi-Fi का password निकाल सकते हो, जिनके साथ आप पहले connected रहे हो, ठीक है, ऐसे नहीं होगा कि किसी Wi-Fi के साथ आपने कभी connection ही नहीं किया, और उसका भी Wi-Fi का password पता चल जाए, ऐसा नहीं होगा, अपने पहले कभी connect किया है, आपको उसका password नहीं याद है, ठीक है, तो आप इस तरह से password को निकाल सकते हो, Thank you for watching this video.